हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? अभी तक आपने हमारा वीडियो का टाइटल देख ही लिया होगा, तो आपको आज के वीडियो का कॉन्टैक्ट या कंटेंट समझ में आ गया होगा कि हम लोग किस बारे में बात करने वाले हैं। जी हाँ, हम Social Media Marketing के बारे में बात करने वाले हैं। ये आज के टाइम पे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टूल है। जैसे कि हम लोग एक एसपीएन है जो हम लोग ने अमेजॉन पे, फ्लिपकार्ट पे और भी अलग-अलग पोर्टल्स पे, जैसे जियो मार्ट हो गया, मीशो हो गया, इन सब पोर्टल्स को सेलर्स को सर्विस देने से अपना बिजनेस स्टार्ट किया। बट लेटर ऑन हम लोग ने काफ़ी एड ऑन किया अपने बिजनेस में। हम सिर्फ एक एसपीएन नहीं, हम एक वेबसाइट मेकिंग प्लेटफॉर्म भी हैं, हम शूटिंग प्लेटफॉर्म भी है जहाँ पर प्रोडक्ट शूट्स भी करवाते हैं, हम Social Media Marketing भी करते हैं, एसईओ पे भी वर्क करते हैं। तो इन सारे चीज़ों पे हम मिला के भी काम करते हैं, हम इन्फोग्राफिक्स इमेजेस भी बनाते हैं और जैसे कि हम यूट्यूब पे भी अपना वीडियोस बनाते हैं। तो ये सारे सर्विसेज हम प्रोवाइड करते हैं। तो डेफिनेटली हमारे पास कौन से कॉन्टैक्ट होंगे, हमारे पास बिजनेसमैन हैं जो कि अपने प्रोडक्ट्स लेके आते हैं और हमारा उनको काम होता है कि या तो उनका प्रोडक्ट्स को E-commerce इंडस्ट्रीज से प्लेस करना, या तो ऑफलाइन सेक्टर्स में या वेबसाइट के थ्रू उनके प्रोडक्ट्स को प्लेस करना। बट ये सारी चीज़ों के अलावा चाहे E-commerce पे इंडस्ट्री पे लिस्टिंग हो या फिर वेबसाइट बना के उनके प्रोडक्ट्स को प्रमोट करना हो, ये सारे से किसी के भी बिजनेसमैन का ब्रांडिंग नहीं हो पाता, उनके ब्रांड को ब्रांड नहीं बना सकते हैं। आजकल के लिए एक किसी भी ब्रांड को ब्रांड बनाने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट टूल है Social Media Marketing. जी हाँ, अगर आप Social Media Marketing पे एक्टिव नहीं है तो आप शायद उतना ब्रांड बनाने पे आप अपस्केल नहीं कर सकते हैं। सो दोस्तों, आज का वीडियो उसी पे है। उम्मीद करता हूं आपको वीडियो जरूर पसंद आएगा। तो मैं रवि रंजन आपका BIG FACTION youtube channel पे फिर से स्वागत करते हैं। चलिए शुरू करते हैं। सो दोस्तों, आज इस वीडियो में हम सिक्स स्टेप्स के बारे में बात करेंगे, जो सिक्स स्टेप्स को आप फॉलो कर सकते हैं और अपना सक्सेसफुल Social Media Marketing को रन कर सकते हैं। तो उसमें सबसे पहला स्टेप है selecting your platform. Selecting your platform का मतलब है कि आप कैसे प्रमोट कर सकते हैं अपना प्रोडक्ट या सर्विसेज को बेस्ड करके। आप देख सकते हैं कि कौन सा प्लेटफॉर्म आपके लिए बेस्ट रहेगा। सेलेक्टिंग योर प्लेटफॉर्म दो तरीके का होता है, एक होता है इंगेजिंग प्लेटफॉर्म और एक होता है एसईओ प्लेटफॉर्म। सो ये जो प्लेटफॉर्म्स है इंगेजिंग एंड एसईओ प्लेटफॉर्म्स, इसके बारे में बात करते हैं। तो इंगेजिंग प्लेटफॉर्म्स को हम कहते हैं जो इंस्टा प्लेटफॉर्म हो गया, जो Facebook प्लेटफॉर्म हो गया, जो पिंटरेस्ट प्लेटफॉर्म हो गया, इसको एंगेजमेंट प्लेटफॉर्म्स बोलते हैं। जो एसईओ प्लेटफॉर्म होता है उसको मोस्टली यूट्यूब बोलते हैं। यूट्यूब से अलावा और भी सर्च इंजन्स होते हैं, बस आज के टाइम पे यूट्यूब क्योंकि ज़्यादा फेमस है इसलिए हम यूट्यूब का नाम ले रहे हैं। तो अगर हम बात करें कि अगर आपका प्रोडक्ट जो है वो कि बताने वाला है, जहां पे आप कंसल्टिंग बेस्ड काम करते हैं, तो YouTube is the best platform, मतलब आप एसईओ वाले प्लेटफॉर्म्स को यूज़ करेंगे। अगर आपका प्लेटफॉर्म ये है या प्रोडक्ट वो है जहां पे आपको दिखाने वाला काम करना है तो आप इंगेजिंग प्लेटफॉर्म्स को यूज़ करेंगे। इंस्टा हो गया, Facebook हो गया, पिंटरेस्ट जैसा प्लेटफॉर्म्स हो गया, वहां पे आप यूज़ कर सकते हो। तो आइए इसको एक एग्जाम्पल के तौर पे समझते हैं। फॉर एग्जाम्पल कि अगर आप लॉयर हैं तो आप कौन सा प्लेटफॉर्म यूज़ करेंगे? आप यूट्यूब के प्लेटफॉर्म को यूज़ करेंगे जहां पे आप अपने नॉलेज को इंपार्ट करेंगे, अपने लीगल कंसल्टेंसी के बारे में बताएंगे और लोगों को एडुकेट करेंगे। और अगर आपके पास कोई प्रोडक्ट है तो आप क्या करेंगे, उस प्रोडक्ट के बारे में आप सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को, इंगेजिंग प्लेटफॉर्म्स को यूज़ करेंगे और उसको यूएसपी।
को वहाँ दिखाएँगे। फॉर एग्जांपल कि आप कह सकते हैं कि यू आर अ स्केच या फिर आप एक कारपेंटर हैं जहाँ पे आप बहुत यूनिक यूनिक टाइप के फर्नीचर्स को क्रिएट करते हैं, तो आपको ये प्रोडक्ट दिखाने वाला हो गया, तो आप अपना टैलेंट को दिखा सकते हैं इस प्लेटफॉर्म्स पे। तो दूसरा टेक्निक हो गया, वो होता है क्रिएटिंग अ कंटेंट सीरीज। आप जो भी कंटेंट अपने प्लेटफॉर्म के लिए बनाते हैं उसको मेक श्योर करना है कि वो एक सीरीज वाइज में रिलीज करें। आप कभी भी कंटेंट को आप ऐसे नहीं कर सकते हैं कि आप कोई भी कंटेंट कभी भी रिलीज कर दिए, कोई एक फॉर्मेट नहीं है और ना ही उसके बारे में आपने डिटेलिंग चीज़ को बना के रखा है। तो जैसे कि अगर हम कोई टीवी सीरीज की बात करें तो उसका एक एपिसोड या फर्स्ट एपिसोड इतना एंगेजिंग होता है कि बाकी हम लोग को मजबूर कर देता है कि बाकी सब एपिसोड्स को देखने के लिए। तो उसी तरह हम अपने कंटेंट को एक सीरीज के फॉर्मेट में रिलीज करें जिससे कि हमारा ऑडियंस जो है वो हमारे कंटेंट से जमे रहेंगे, जुड़े रहेंगे। सो, अक्सर ये होता है कि बहुत सारे Social Media Marketing का या बहुत सारे कंपनीज जो होती हैं वो उनकी जो सीरीज़ होती है वो कहीं से कोरिलेशन नहीं करती है। तो आप देखेंगे उनके कंटेंट उतने इंगेजिंग नहीं होते, उन पर उतना लाइक्स या व्यूज़ या सब्सक्राइबर्स नहीं रहते हैं। तो जब भी आप अपने कंटेंट को इस तरह बेस्ड करके लाएँगे जहाँ पे आपके पास एक रिलेटेड सब चीज़ सीरीज़ वाइज में रहेगी, तो आपके पास आपके लॉयल कस्टमर्स भी रहेंगे, लॉयल सब्सक्राइबर्स भी रहेंगे, इंगेजमेंट्स, कमेंट्स एंड लाइक्स भी आपके पास उतनी ही तेज़ी से बढ़ेगी। तीसरा स्टेप ऑप्टिमाइजेशन। तो आपने ऑप्टिमाइजेशन से सुना तो आपको लगा कि अच्छा ये शायद एसईओ प्लेटफॉर्म पे ही वर्क करता होगा। नहीं, ऐसा रिजल्ट नहीं है। अगर आप ऑप्टिमाइजेशन पे जाते हो तो आपको एंगेजमेंट प्लेटफॉर्म से भी आपको अपने आप को चैनल को या प्रोफाइल को ऑप्टिमाइज करना पड़ेगा, जिससे कि लोग आपके प्रोफाइल को जितना अच्छे से देख सकें। फॉर एग्जांपल अगर मैं ले सकता हूँ कि फॉर एग्जांपल let's say कि आप एक स्किन केयर ब्रांड है, तो अगर आप एक स्किन केयर ब्रांड है तो आप अपने प्रोडक्ट्स को जहाँ तक उसको प्रमोट करना चाहें तो कैसे प्रमोट करेंगे, तो आप प्राइमरी एंड सेकेंडरी कीवर्ड्स को यूज़ करके अपने स्किन केयर ब्रांड को प्रमोट कर सकते हैं। तो आइए प्राइमरी एंड सेकेंडरी कीवर्ड को समझते हैं। तो प्राइमरी कीवर्ड का मतलब हो गया skin care and secondary keyword का मतलब हो गया कि जहां पे आप उसको, आपका बिजनेस है उसको प्रमोट करना चाहते हैं, फॉर एग्जांपल कि न्यू दिल्ली। तो अगर आप स्किन केयर ब्रांड है न्यू दिल्ली से तो आप मेंशन करेंगे स्किन केयर अपने ब्रांड नेम और न्यू दिल्ली लोकेशन, और इसको मोस्टली अपना प्रोफाइल, अपने लिंक्स, अपने बायोज में मेंशन करेंगे ताकि ये आपका एक कीवर्ड बन सके। तो कभी भी कोई आपको सर्च कर सकता है सर्च इंजन पे, जैसे कि गूगल हो गया, तो आपको वो सारे रिजल्ट्स दे सकता है जो कि सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से रिलेटेड हो सकता है या जो कि यूट्यूब के प्लेटफॉर्म से रिलेटेड हो, बिकॉज आपने अपने प्रोफाइल को ऑप्टिमाइज किया हुआ है। आइए चौथा स्टेप के बारे में होता है जो है कि कंटेंट क्रिएशन। जी हाँ दोस्तों, ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप है जहां पे आपने कंटेंट को किस तरह आप क्रिएट करते हैं, किस तरह यूनिकनेस लाते हैं और किस तरह ऐसा कंटेंट बना सकते हैं जो कि वायरल हो सकता है, ये उसके बारे में है। तो अगर आप कोई कंटेंट क्रिएट करते हैं तो आपको ये मेक श्योर करना है कि कितना एंगेजिंग रखते हैं और साथ ही साथ जिस भी प्रोफाइल है आपका उस प्रोफाइल से रिलेटेड ही इंफॉर्मेशन आप शुरू करोगे, ताकि उससे जो ऑडियंस शुरू करेगी देखना उसको इनिशियली फ्यू सेकेंड्स में रियलाइज हो जाएगा कि कंटेंट किस चीज़ से बेस्ड है और ताकि वो आपके वीडियो से या फिर आपके कंटेंट से ही वो आपसे बने रहेंगे।
तो कंटेंट क्रिएशन को भी हम टू यूनिक स्टेप्स में या फिर दो क्लासिफिकेशंस में डालते हैं। एक होता है कि एंगेजिंग कंटेंट होता है, एक होता है कोर कंटेंट। तो एंगेजिंग कंटेंट में हम जिस तरह मोस्टली बातें करते हैं, फनी रील्स बनाना या फनी वीडियोस बनाना या फिर इमोशनल वीडियोस बनाना, ये होता है आपका एंगेजिंग कंटेंट। एक होता है कोर कंटेंट। तो कोर कंटेंट में हम प्रोडक्ट्स के बारे में बात करते हैं, सर्विसेज के बारे में बात करते हैं और टेस्टिमोनियल्स के बारे में बात करते हैं। जहां पे प्रोडक्ट्स के डिटेलिंग्स में हम जाते हैं उसको हम कोर कंटेंट बोलते हैं। तो आप अपने कंटेंट को जितना अपना प्रोडक्ट्स के बेस में आप एक्यूरेट रखेंगे उतना अच्छा आपका एंगेजिंग कंटेंट या फिर कह सकते हैं कोर कंटेंट बना रहेगा। तो दोस्तों जब भी आप कंटेंट क्रिएट करने जाते हैं आपको ये मेक श्योर करना पड़ता है कि आप उसके प्रोडक्ट के बारे में सबसे डिटेलिंग में बात करें। और जब भी अगर आप डेटा को प्रेजेंट कर रहे हैं, चाहे वो पोस्ट हो रहा हो या उससे रिलेटेड एक वीडियो बना रहे हो या रील बना रहे हो, आप ये मेक श्योर करो कि 80% ऑफ द कंटेंट उस प्रोडक्ट के बारे में हो और 20% ऑफ द कंटेंट जो हो वो कॉल टू एक्शन के बेस पे हो, ताकि ऑडियंस जो है आपके कंटेंट को समझ पाए और कॉल टू एक्शन पार्ट में वो ये डिसाइड कर पाए कि क्या वो प्रोडक्ट उनके लिए यूजफुल है कि या नहीं। दोस्तों फिफ्थ टॉपिक है कंटेंट पोस्टिंग। आप अपने कंटेंट को किस तरह पोस्ट करते हैं ये भी एक इंपॉर्टेंट फीचर होता है। आप टाइटल क्या ऐड करते हैं, अगर यूट्यूब की हम बात करें आप थंबनेल्स क्या ऐड करते हैं, आप हैशटैग्स क्या यूज़ करते हैं, ये एक यूट्यूब के सेंस में बात होगा। अगर आप इंगेजिंग प्लेटफॉर्म से बात करें इंस्टा, Facebook, पिंटरेस्ट, तो आप किस तरह से अपने लाइन्स को लिखते हैं, कौन से आप हैशटैग्स को फॉलो करते हैं, तो ये सारी चीज़ें और किस टाइम को आप अपने प्रोडक्ट्स को या फिर अपने पोस्ट को अपलोड करते हो, ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर्स होता है। कंटेंट पोस्टिंग थ्री स्टेप्स को फॉलो करता है। एक होता है टाइमिंग, दूसरा होता है पैटर्न और तीसरा होता है ऑटोमेशन। आप किस टाइम को अपने कंटेंट को पोस्ट कर रहे हो, आप कौन से पैटर्न फॉलो कर रहे हो अपने कंटेंट पे, और तीसरा कि आप कौन से ऑटोमेशन को यूज कर रहे हो अपने पोस्टिंग में। जैसे कि बहुत सारा होता है कि आपको अलग-अलग प्लेटफॉर्म से पोस्ट करना है तो आपको कहीं-कहीं किसी भी ऑटोमेशन को यूज करना होगा ताकि आप एक ही जगह पोस्ट करके वो सारे प्लेटफॉर्म्स पर लाइव जा सके। सो लास्ट स्टेप जिसको हम छठा स्टेप बात कर रहे हैं वो है कंटेंट promotion. जी हाँ दोस्तों, जब आपने ये टॉप के फाइव वेज को फॉलो कर चुके हैं तब आपका शायद जो पेजेस हैं वो कहीं ना कहीं ग्रोथ स्टेज पे आ गया। जब ग्रोथ स्टेज को आ गया तो पेड प्रमोशंस को डेफिनेटली यूज कीजिए, बिकॉज पेड प्रमोशंस को जो आप यूज करने जाएंगे तब आपको create, objectify of content, engagements and profile के ऊपर ध्यान देना पड़ेगा। तो जब आप ये सारी चीज़ों पे ध्यान दे रहे हैं तो आप एक बहुत ही सक्सेसफुल पेड प्रमोशंस को यूज कीजिए ताकि आप अपने चैनल को ग्रो कर सके। बिकॉज ये सारे पोस्टिंग से आपका शायद कंटेंट जो है ऑटोमेट प्रमोट नहीं होगा, वो खुद ही लोग उसको नहीं देखने जाएंगे, खुद ही सब्सक्राइबर्स नहीं बढ़ेंगे, खुद ही रीच नहीं बढ़ेगा। आपको कहीं ना कहीं पेड प्रमोशंस के ऊपर जाना पड़ेगा ये स्ट्रेटजी को फॉलो करने के लिए, फिर आपका जो चैनल है या फिर प्रोफाइल है वो अच्छे से ग्रो करेगा। तो ये मेक श्योर आपको बहुत अच्छे से करना है कि लास्ट स्टेप को भी आप तब यूज करें जब आपको लगे now my pages on the growth stage, तो इस पर थोड़ा सा डेफिनेटली हम इन्वेस्टमेंट करें ताकि उससे हमें रिजल्ट्स जो हैं वो बेटर और बहुत ही यूनिक वे से दिखने लगे। तो दोस्तों ये तो था जहां पे आप सिक्स यूनिक वे से Social Media Marketing कर सकते हैं।
अपने ब्रांड को ब्रांडिंग की तरफ बढ़ा सकते हैं, अपने ब्रांड को प्रमोट कर सकते हैं और उसे एक अपस्केल दे सकते हैं। बिकॉज जैसे मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में कहा, बिना सोशल मीडिया प्रमोशंस के कोई भी ब्रांड या किसी भी ब्रांडिंग को आप ब्रांड नहीं बना सकते हैं। तो किसी भी ब्रांड को एक ब्रांड बनाने के लिए जो हम बात करते हैं, we have to make a brand, तो उसे ब्रांड बनाने के लिए सोशल मार्केटिंग को फॉलो करना बहुत ज़रूरी है। अगर आपको कहीं भी इश्यूज होता है तो डेफिनेटली आप BIG FACTION चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें ज़रूर रीच आउट करने की कोशिश करें, जिससे हम आपका Social Media Marketing में आपकी हेल्प डेफिनेटली कर सकते हैं और ये सारे वेज को फॉलो करके हुए हम आपके ब्रांड और प्रोफाइल को अपलोड या फिर एक अपस्केल दे सकते हैं। सो डेफिनेटली हमें एक चांस दीजिए ताकि हम आपके ब्रांड को भी प्रमोट कर सकें। सो दोस्तों आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूं आपको आज का वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। अगर इसे पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करें और साथ ही साथ अपने कमेंट्स ज़रूर मेंशन करें ताकि हमें ये पता चले कि हम कहाँ लैक कर रहे हैं और कहाँ किसी चीज़ों में हमें और एनहांसमेंट करने की ज़रूरत है, बिकॉज आपके कमेंट्स बहुत ही वैल्यूबल होते हैं। सो, और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो देर किस बात की, सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो BIG FACTION से बने रहने के धन्यवाद। Thank you.